प्राइवेट टेलिकॉम ने जब से अपने रिचार्ज प्लान को बढ़ाया है तब से लगातार उनकी मुश्किले बढ़ती भी नजर आ रही है खास तोर पर BSNL ने एक तरफ जहां 4G नेटवर्क को लेकर लगातार काम कर रहे हैं तो वहीं दूसरी और 5G नेटवर्क को लेकर भी BSNL काफी ज़्यादा एक्टिव हो गया है ऐसे में BSNL के रिचार्ज प्लान भी काफी ज़्यादा सस्ते हो रहे हैं और अब ये सवाल उटने लगा है कि जब BSNL 5G लेकर आ जाएगा और रिचार्ज प्लान इतने ज़्यादा सस्ते हो जाएंगे तो प्राइवेट टेलिकॉम की मुश्किले आने वाले दिनों में इंशन बढ़ा दी है सरकारी टेलिकॉम कंपनी पुरदेश में 4G सर्विस शुरू कर रही है साती 5G की भी लॉंचिंग को लेकर तयारी चल रही है प्राइवेट टेलिकॉम कंपनिया यानि के एयर टेल जीयो और वी आई ने पिछले मही ने अपने मोवाईल ट्राफी बढ प्लैन है जिसमें यूजर्स को लंबी वैलिडिटी मिल रही है प्राइवेट टेलिकॉम कंपनियों के महंगे रिचार्ज प्लैन के मुकाबले बी एसनल अपने यूजर्स को आधी कीमत से जादा फायदे दे रहा है बी एसनल का एक ऐसा ही प्लैन है जिसकी कीमत 200 रूपे स से भी कम है और यूजर्स को इसमें 70 दिनों की वैलिडिटी मिलती है यही ने इस प्लैन में अलिमिटेड कॉलिंग के साथ साथ डेटा का भी लाव मिलता है बी एसनल का ये प्रिपेड रिचार्ज प्लैन 197 रूपे की कीमत में आता है जिसमें 70 दिनों की वैलिडिटी इस प्लैन में यूजर्स को पहले 18 दिनों तब पुरे भारत में किसी भी नेटवर्क पर अलिमिटेड वाइस कॉलिंग ओफर किया जा रहा है इसके लावा यूजर्स को पहले 18 दिनों तक डेली 2 जीवी डेटा का लाव मिलता है और इस तरह से कुल मिलाकर 36 जीवी डेटा म प्लैन में शुरू के 18 दिनों तक डेली 100 फ्री एसमेस का भी लाव दिया जा रहा है यूजर्स इस प्लैन के साथ अपने सिम को 70 दिनों तक एक्टिव भी रख सकते हैं यूजर्स को 70 दिनों तक अपने नंबर पर फ्री इंकमिंग कॉलिंग की भी सुमिधा मिलने वाली है जिन यूजर्स को 18 दिन के बाद भी डेटा और कॉलिंग का लाव चाहिए तो वो अपने नंबर को BSNL के डेटा और कॉलिंग वाले टॉप अव वाचर के साथ रिचार्ज करा सकते हैं फिलहाई तो प्राइवेट अलिकॉम कंपनियों के पास ऐसा कोई भी सस्ता की जा सकती है तो आप देख सकते हैं कि BSNL मार्केट में अपने आपको मजबूत करने के लिए लगातार प्यास करता हुआ नजर आ रहा है एक तरह जहां प्राइवेट अलिकॉम कंपनियों ने अपने प्लैन के यानि कि अपने रिचार्ज के पैसे जब से बढ़ाएं है त को मुश्किल में पढ़ सती है क्योंकि बहुत सारे यूजर्स जीयो एर टेल और वी आई को छोड़कर BSNL में अपने सिम को पोच करवा चुके हैं और अब आने वाले दिनों में ऐसे यूजर्स की संख्या और भी बढ़ने वाली है अब देखना होगा कि प्राइवेट टे